जर्मन नेटफ्लिक्स मूल स्लीपिंग डॉग में एक आवारा पूर्व पुलिसकर्मी एक उभरते हुए अभियोजक के साथ मिलकर एक ठंडे मामले की जांच करता है जो बहुत अधिक घातक साजिश का खुलासा करता है। जज हैरिस की हत्या के मामले में मुसा बैशर के खिलाफ आपत्तिजनक सबूत देने के बाद माइक एटलस ने अपने पेशे को अलविदा कह दिया और अपने परिवार और जिम्मेदारियों से फरार हो गए। वर्तमान में जेल में मुसा की आत्महत्या के बाद उसका भाई अबू बदला लेने के लिए एटलस का शिकार करता है। अबू ने उस पर हत्या के लिए मुसा को फंसाने का आरोप लगाया। यह आरोप एटलस को इस बात का एहसास कराता है कि उसे सबूतों की खोज करने की कोई याद नहीं है, अर्थात हैरिस के ड्राइववे में मुसा के बाल। मामले की गहराई से जांच करने के बाद एटलस ने यह विश्वास करना शुरू कर दिया कि सबूत गढ़े गए थे जो मुसा की संभावित बेगुनाही का सुझाव देते हैं। साथ ही जूल लेंडेगास्ट, एक अभियोजक, मुसा के दस्तावेज को सुझाने का प्रयास करता है, उस उत्प्रेरक की तलाश करता है जो उसकी आत्मप्रत्याशित मृत्यु का कारण बना। जैसे ही मामले से जुड़े अधिक से अधिक लोगों की भयानक मृत्यु होने लगती है, ये दोनों एक साथ मिल जाते हैं। माइक की गुम हुई यादें शुरुआत में ही श्रृंखला के एक महत्वपूर्ण घटक के रूप में स्थापित हो जाती हैं और जैसे जैसे मामले में चीजें आगे बढ़ती हैं, वैसे वैसे उसके दबे हुए दुख भी उसके मानस की सतह पर वापस तैरने लगते हैं। यह उकसाने वाली घटना एक क्रिसमस बाजार में आतंकवादी हमले के दौरान घटी, लेकिन वास्तव में इसका संबंध इससे भी आगे तक देखा जा सकता है। माइक पहले से ही अपनी नौकरी की कठिनाइयों, तनाव, हिंसा और अपराध बोध के कारण असुरक्षित हो गया था, जिसके कारण उसे जारिक द्वारा प्रदान की गई गोलियां लेनी पड़ी। उस आतंकवादी हमले के दौरान इन गोलियों से सुन्न होकर माइक ने गलती से पॉलीफेम नाम के एक बेघर व्यक्ति को मार डाला, जो जज हैरिस के साथ संबंध रखने वाले एक बेघर दान का नियमित सदस्य था। आघात से निपटने में मदद करने के लिए माइक ने इन यादों को दबा दिया था। अनिच्छा से प्राप्त पेशेवर मदद और चल रहे मामले में विकास दोनों की सहायता से ये खुलासे पूरी श्रृंखला में धीरे धीरे सामने आए हैं। उनचासवें के डी डी ने पॉलीफेम की मौत को छुपाया। हालांकि एक गवाह ने इस घटना के बारे में बेगर चैरिटी को बता दिया, जिसके कारण जज हैरिस इसमें शामिल हो गए। महत्वाकांक्षा से अंधे हुए जारिक ने हैरिस को भ्रष्टाचार के मामले को आगे बढ़ाने से रोकने की कोशिश की, लेकिन जब उसे एहसास हुआ कि वह ऐसा नहीं कर सकता, तो उसने उसे मार डाला। एटलस के नशीली दवाओं के नशे में फंसे होने के कारण हैरिस की मौत की जांच के मामले में हेरफेर करना एक छोटा सा मामला है। बैशेर परिवार के खिलाफ स्टेक का पूर्वाग्रह आसानी से फिट हो जाता है। जारिक ने मुसा को अपराध के लिए दोषी ठहराया और सौक ने सबूत के तौर पर अपने बाल काट दिए। जब ये पता चला कि मुसा के पास इदरीस के रूप में एक गुप्त प्रेमी है जो एक बहाना होगा, तो जारिक ने इदरीस को उसकी कामुकता को उजागर करने की धमकी देकर चुप रहने के लिए ब्लैकमेल किया। जब अंततः उसका सामना होता है तो जारिक कबूल करता है जो रिकॉर्ड किया गया है और अपराध करने की कोशिश करता है आत्महत्या, लेकिन माइक हस्तक्षेप करता है।
जारिक ने मुसा को फंसाया है। इसका कारण यह है कि वह वही होगा जिसने टॉम, जुर्गन्स और इदरीस को भी मार डाला था। हालांकि यह मामला नहीं है। इन हत्याओं का अपराधी जैरिक की पद्धति की नकल करते हुए सौक था। वह अपने मन में माइक, जारिक और उनचासवें केडीडी की रक्षा करने के लिए ढीले छोरों को जोड़ने का प्रयास कर रहा था। सौक लगभग विशेष रूप से विभाग के जुनून से प्रेरित था। अंतिम क्षणों में भी उनका मानना है कि उनके कार्य उचित थे। हालांकि माइक और जारिक ने उन्हें जूले को मारने से रोक दिया।